आप शब को एक बात बता देना चाहता हूँ जन्म कुंडली से जुड़े हुए कि अगर शुक्र लग्ण में है तो आप खुस मिजाजी होंगे, हसमुक होंगे, कला में रूची, कलात्मक्रियाओं में रूची आपकी रहेगी, साथ साथ में खटे खाने के सोखिन भी रहेग जहां कहीं भी दस नमबर कुंडली में है, दस नमबर लिखा हुगा है और उससे चंद्रमा है, तो इससे आपको फर्क पुछ नहीं पढ़ता, चंद्रमा अगर दस नमबर में बैठे, तो उससे कोई फर्क नहीं पढ़ता, लेकिन अप संपुर्ण जीवन में जो भी पैसे कमाये हैं उसका धन का नाश हो जाता है अगर दस नंबर में चंद्रमा कहीं भी बैठा हो उसमें दस नंबर में चंद्रमा हैं तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन धन कमाया हुआ धन नाश हो जाएगा